Hello friends, welcome back again Ayurved herbal care YouTube channel. और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं भांग बीज के फ़ायदे और इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। भांग को एक नशीले पदार्थ के रूप में जाना जाता है, लेकिन अगर इसे सीमित मात्रा में और सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो यह एक औषधि के रूप में भी काम करता है। तो आज की इस वीडियो में भांग के बीज और भांग के बीज के तेल के गुण के बारे में भी इस वीडियो में हम लोग जानने जा रहे हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसी तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं भांग का बीज और इसका तेल क्या होता है। भांग के बीज भांग के पौधे से मिलते हैं और इसी बीज से भांग का तेल तैयार किया जाता है। भांग के बीज और भांग बीज का तेल दोनों ही औषधि गुणों से भरपूर होता है। अगर सही तरीके से इनका उपयोग किया जाए तो इससे कई शारीरिक लाभ होते हैं। भांग के बीज और भांग बीज के तेल में polyunsaturated fatty acid, protein, cannabinoid, vitamin E और कई अन्य पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो इन्हें बहुत ज़्यादा गुणकारी बनाते हैं। तो देखिए भांग के बीज और इसके तेल के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, आइए अब डिटेल में जानते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि भांग का बीज कैंसर के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। भांग के बीज या भांग के बीज के तेल में कैनबिनॉइड नामक तत्व पाया जाता है जो कैंसर से बचाने में मदद कर सकता है। साथ ही भांग के बीज व पत्तियों में एंटी कैंसर गुण भी होता है जो कैंसर होने के जोखिम को कम करने में मदद करता है। इसके बीज को ट्यूमर और अल्सर से बचने के लिए भी उपयोग किया जा सकता है। इसका सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, वो आपको सही डोज इसकी बता देंगे कितनी मात्रा में आपको कैसे यूज़ करना है। अब आपको बता दूं, अगर किसी को शुगर का प्रॉब्लम है तो मधुमेह के लिए भी भांग का बीज और तेल दोनों लाभदायक हैं। अगर किसी को मधुमेह है तो भांग के बीज का तेल लाभदायक हो सकता है क्योंकि इसमें omega three polyunsaturated fatty acid मौजूद होता है जो मधुमेह के मरीजों में टाइप वन डायबिटीज़ के लक्षणों को कुछ हद तक कम करने में मदद कर सकता है। इस घरेलू उपाय के साथ साथ मधुमेह की दवा लेना भी ज़रूरी होता है, इसलिए एक बार डॉक्टर से भी कंसल्ट ज़रूर करें। हृदय के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। भांग के बीज में ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड मौजूद होता है जो हृदय को स्वस्थ रखने में मदद करता है। अब आइए बात करते हैं, अगर बीपी का प्रॉब्लम है, किसी को हाई ब्लड प्रेशर है तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकता है ये। हाई ब्लड प्रेशर या उच्च रक्तचाप की समस्या किसी को भी हो सकती है, तो इसके लिए भी भांग के बीज में मिले प्रोटीन तत्व से उच्च रक्तचाप में लाभ मिल सकता है। तो ऐसे में भांग का बीज उच्च रक्तचाप को कुछ हद तक ठीक करने में आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है।
मानसिक धर्म के लिए भी उपयोगी है। मानसिक धर्म के दौरान महिलाओं को कई तरह की समस्या जैसे पेट दर्द, ऐंठन का सामना करना पड़ता है। ऐसे में घरेलू उपाय की बात की जाए तो भांग को मानसिक धर्म में होने वाले ऐंठन से छुटकारा पाने के लिए उपयोग किया जा सकता है। इसमें एंटी स्मायोडिक गुण मौजूद होता है, जो इस आधार पर कहा जा सकता है कि पीरियड्स में होने वाली ऐंठन से राहत दिला सकता है। वहीं आप एक बार इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें अगर आप किसी गंभीर बीमारी के शिकार हैं तो। एंटी इन्फ्लामेटरी, भांग के बीज या भांग बीज के तेल में कैनबिनॉइड्स मौजूद होते हैं, जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण मौजूद होते हैं। अपने इस गुण के कारण यह शरीर में सूजन या अधिक सूजन के कारण होने वाले कैंसर से बचाव कर सकता है। ऐसे में अगर किसी को शरीर में सूजन के कारण कोई समस्या हो रही होती है तो उसमें मौजूद एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण कुछ हद तक राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए भी उपयोगी है। अगर किसी की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर है यानी इम्यूनिटी सिस्टम वीक है तो वह व्यक्ति इस तरह की कई बीमारियों का शिकार हो सकता है। ऐसे में भांग बीज में पाए जाने वाले कैनबिनॉइड को लेकर जानवरों पर कई शोध किए गए हैं और इन शोध में जो परिणाम सामने आया है उससे रोग प्रतिरोधक क्षमता में बढ़ोतरी होती है। आगे आपकी स्किन के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है, क्योंकि भांग के बीज का तेल त्वचा के लिए लाभकारी हो सकता है। इसका उपयोग सूर्य की हानिकारक किरणों से त्वचा को होने वाले क्षति से बचाव करना है। इसके अलावा यह स्किन को कैंसर से भी बचाता है। त्वचा के लिए भांग के बीज के तेल से बना साबुन उपयोग किया जा सकता है। अगर किसी की त्वचा संवेदनशील है यानी सेंसिटिव है तो उसे इसका उपयोग करने से पहले एक बार विशेषज्ञ की राय ज़रूर लेनी चाहिए। पाचन यानी डाइजेशन के लिए भी काफ़ी हद तक ये आपको फ़ायदा पहुंचा सकता है। अगर किसी को पाचन संबंधी समस्या है तो एक भांग एक औषधि की तरह काम कर कर पाचन की समस्या को ठीक करने में मदद करता है। जैसा कि हमने ऊपर देखा, इसमें कैनबिनॉइड गुण होता है जो कि कम पेट दर्द, दस्त और सही पाचन में लाभकारी हो सकता है। सो, ये था भांग का तेल और भांग का बीज कैसे किस तरह से आपको फ़ायदा पहुंचा सकता है। और अब मैं आपको बता दूं इस वीडियो में कि भांग का बीज इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, कैसे उपयोग करना है। तो भांग के बीज को पीसकर उसके पाउडर को दलिया या दही के साथ सेवन कर सकते हैं। कुछ आपको यहाँ तरीके बता रही हूँ, इनमें से कोई भी तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। भांग के बीज को स्मूदी में डालकर सेवन कर सकते हैं। सलाद में भांग बीज का सेवन हम कर सकते हैं और घर में भांग के बीज का दूध बनाकर सेवन कर सकते हैं। तो ये चार तरीके हैं, पाउडर बनाकर, स्मूदी में डालकर या फिर सलाद में भी आप डाल सकते हैं या इसको पीसकर दूध में डाल सकते हैं। इनमें से कोई भी तरीका आप उपयोग कर सकते हैं।
एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि भांग बीज या भांग के बीज का तेल को कब और कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना है, इसके बारे में एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कीजिएगा। सो I hope video में आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिली होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक करके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए।